हेलो गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइस, आज की वीडियो के अंदर मैं AYUSH Counselling 2022 के बारे में बात करने वाला हूं। तो गाइस, जैसे कि आपको पता है कि अभी जो सेकेंड राउंड है AACCC का, वो अभी चल रहा है और इसका जो रिजल्ट है वो चार पाँच दिनों के अंदर तो आ जाएगा वैसे, लेकिन मैं आज की वीडियो के अंदर आपको एक्सपेक्टेड CUT-OFF जो रहने वाला है AACCC का for BMS, BHMS and BUMS, इन तीनों का मैं आपको एक्सपेक्टेड CUT-OFF बताने वाला हूं इस वीडियो के अंदर। तो गाइस, वीडियो को आप लास्ट तक देखिएगा। कैटेगरी वाइज हर एक कैटेगरी का मैं यहाँ पर CUT-OFF बताऊंगा और मैं आपको ये भी समझाऊंगा कि इतना CUT-OFF जाने की पॉसिबिलिटीज़ क्यों हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे BMS की। तो BMS की बात करने से पहले गाइज मैं आपको एक चीज़ और बता दूं कि जिन भी स्टूडेंट्स को अभी तक चॉइस फिलिंग के रिगार्डिंग कोई क्वेरी वगैरह आ रही हो तो वो मुझे इन नंबरों पर भी कॉन्टैक्ट कर सकता है। यहाँ पर हम चॉइस फिलिंग की सारी गाइडेंस प्रोवाइड करते हैं। और साथ ही साथ में अगर जिन भी स्टूडेंट्स ने अभी तक Being Doctor App डाउनलोड नहीं किया है, वो Being Doctor App भी डाउनलोड करके हमारा AYUSH and veterinary Counselling guide के अंदर आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। काउंसलिंग के रिगार्डिंग सारी इन्फॉर्मेशन हम वहाँ पर प्रोवाइड करते हैं। फिर उसके बाद में गाइस बात आ जाती है BMS के CUT-OFF के बारे में। तो जो BMS का CUT-OFF जो रहने वाला है, हम कैटेगरी वाइज यहाँ पर बात करेंगे। तो जो BMS का CUT-OFF जो रहने वाला है जनरल स्टूडेंट्स के लिए, ये मेरे हिसाब से पैंसठ हज़ार से सत्तर हज़ार के रैंक के बीच में रहेगा जो BMS का CUT-OFF रहने वाला है। फिर उसके बाद में अगर हम EWS category की CUT-OFF के बारे में बात करें तो ये भी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 68,000 तक जाएगा, क्योंकि इस राउंड के अंदर आपको भी पता है कम से कम 25 से 30 कॉलेजेस यहाँ पर इंक्रीज हुए हैं। और आपको ये भी पता है अभी तो एक और सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी ऐड हो गई है, All India Institute of Ayurveda Goa. तो गोवा के अंदर भी 50 सीट्स इंक्रीज हुए हैं और मॉपअप राउंड के अंदर भी कुछ कॉलेजेस जो हैं वो इंक्रीज होंगे यहाँ पर। तो इस वजह से जो CUT-OFF जो हैं as compare to round one वो 10 से पंद्रह हज़ार गिरेंगी जनरल और EWS category की। फिर उसके बाद में अगर मैं OBC category की बात करूं तो OBC category के अंदर ये जो CUT-OFF है वो 67,000 या 70,000 के समथिंग रह सकता है यहाँ पर। फिर इसके बाद में अगर हम SC category की बात करें तो ये जो CUT-OFF है वो 1,80,000 तक जा सकता है सेकेंड राउंड के अंदर। फिर अगर हम ST category की बात करें तो ये जो CUT-OFF है वो 2,25,000 तक ST category के अंदर रह सकता है। ज़्यादा गिरेगा नहीं CUT-OFF यहाँ पर as compare to round one SC और ST category के अंदर, लेकिन ये CUT-OFF जाने की पॉसिबिलिटी है। फिर उसके बाद में गाइस ये तो बात कर ली हमने BMS के बारे में। फिर इसके बाद में हम बात करेंगे BHMS के बारे में। फिर उसके बाद में सा, सारे तीनों कोर्सेज का CUT-OFF बताने के बाद में मैं आपको कुछ एक्सपेक्टेड चीज़ें भी बताऊंगा और कुछ इंपॉर्टेंट अपडेट्स भी दूंगा आपको काउंसलिंग के रिगार्डिंग। तो गाइज आप लास्ट तक बने रहिएगा।
फिर इसके बाद में अब हम बात करेंगे BHMS के कट ऑफ के बारे में। तो जो BHMS का कट ऑफ है वो राउंड वन के अंदर ही बहुत कम गया था, तो ये कट ऑफ जो है वो ज़्यादा गिरेगा नहीं। अगर मैं यहाँ पर जनरल कैटेगरी की बात करूँ तो ये कट ऑफ एक लाख पच्चीस हज़ार तक रह सकता है। ई डब्ल्यू एस कैटेगरी के अंदर ये जो कट ऑफ है वो एक लाख चालीस हज़ार तक जा सकता है। ओबीसी कैटेगरी के अंदर ये जो कट ऑफ है वो एक लाख बत्तीस हज़ार तक जा सकता है। और अगर मैं एससी कैटेगरी की बात करूँ तो ये कट ऑफ जो है वो दो लाख चालीस हज़ार के समथिंग जा सकता है। फिर एसटी कैटेगरी की अगर हम बात करें तो ये जो कट ऑफ है वो एक लाख तीस हज़ार तक जाने की यहाँ पर पॉसिबिलिटीज़ हैं। फिर लास्ट में हम बात करेंगे BUMS के कट ऑफ के बारे में। तो जो BUMS का कट ऑफ जो रह सकता है जनरल कैटेगरी के लिए, ये जो कट ऑफ है वो ज़्यादा नीचे भी नहीं जाएगा ना ही ज़्यादा ऊपर जाएगा। जो फर्स्ट राउंड के अंदर कट ऑफ रहा था BUMS का, वही कट ऑफ यहाँ पर रहेगा, almost almost same cut off रहेगा सबके लिए। क्यों कट ऑफ सेम रहेगा? कट ऑफ सेम रहने का रीज़न यही है गाइस, क्योंकि आपको पता है कि BUMS का एक भी कॉलेज राउंड सेकंड के अंदर नहीं आया है। तो राउंड सेकंड के अंदर एक भी कॉलेज ऐड नहीं हुआ है, तो जो एक दो कॉलेजेस जो थे वही कट ऑफ रहेंगे। जो पुणे के एक दो कॉलेज हैं BUMS के, वही अभी भी पार्टिसिपेट वही कर रहे हैं। तो अभी तक जो NCISM है उन्होंने अभी तक BUMS कॉलेजेस को पार्टी जो परमिशन है वो नहीं दी है। तो जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए जो लास्ट चांस रहेगा BUMS में एडमिशन लेने के लिए ऑल इंडिया काउंसलिंग के थ्रू, वो मॉपअप राउंड और स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर रहेगा। मैं आपको बता भी दूंगा गाइस, जो मॉपअप राउंड और जो स्ट्रे वैकेंसी राउंड रहेगा, इसका जो कट ऑफ है BUMS का, वो इस साल बहुत कम जाने वाला है, क्योंकि आपको पता है फ्री एग्जिट बिल्कुल नहीं है मॉपअप और स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर, ना ही सेकेंड राउंड के अंदर फ्री एग्जिट है। तो इसका फायदा बहुत सारे स्टूडेंट्स को मिलेगा जिनके मार्क्स कम है और कम नंबरों पर भी यहाँ पर सिलेक्शन होगा BUMS, BHMS और BMS के अंदर। आप देख लेना यहाँ पर BMS के जो कॉलेजेस हैं वो भी मॉपअप राउंड के अंदर ऐड होंगे। अभी पंद्रह से बीस कॉलेजेस और आने वाले हैं अभी मॉपअप राउंड के अंदर। तो ये एक अच्छी न्यूज़ है, गुड न्यूज़ है। जो BMS का कट ऑफ है वो मॉपअप राउंड के अंदर, मॉपअप राउंड या स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर एक लाख तक जाने की भी पॉसिबिलिटीज़ है गाइस। तो गाइस जो स्टूडेंट्स भी BMS का सपना देख रहे हैं अभी भी, तो उनको अभी निराशा होने की कोई ज़रूरत नहीं है। जो गवर्नमेंट कॉलेजेस का जो कट ऑफ है वो एक लाख तक भी जा सकता है स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर, जो स्टूडेंट्स जनरल कैटेगरी या ईडब्ल्यूएस कैटेगरी से बिलोंग करते हैं उनसे। ये कट ऑफ आपको खुद को पता होगा, ये जो कट ऑफ है वो पिछले साल एक लाख पच्चीस हजार रैंक तक गया था।
इसी वजह से मैं आपसे कह रहा हूँ कि ये कट ऑफ जो है इस साल तो ज़्यादा कॉलेजेस हैं तो ज़्यादा सीट्स वैकेंट रहेंगी, यहाँ पर सीट्स वैकेंट रहेंगी तो कट ऑफ तो ऑब्वियसली सी बात है डाउन रहेगा। इसका मतलब ये जो कट ऑफ है मेरे हिसाब से ये एक लाख तीस हज़ार या एक लाख चालीस हज़ार तक भी जा सकता है इस बार BUMS का स्ट्रे वैकेंसी राउंड के अंदर। और गाइज अगर आपको डिटेल में गाइडेंस चाहिए काउंसलिंग के रिगार्डिंग तो मैंने आपको बता ही दिया। आप मुझे मेरे नंबरों पर या हमारा AYUSH and veterinary counselling guide के कोर्स के अंदर आप रजिस्ट्रेशन करने के बाद में मेरी टीम से आप कांटेक्ट कर सकते हो। मेरी टीम जो होगी वो आपको काउंसलिंग के रिगार्डिंग फुल गाइडेंस प्रोवाइड करेगी। सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, तो आप एक बार डिस्क्रिप्शन बॉक्स भी चेक कर लेना। I hope guys ये वीडियो आपका अच्छे से समझ में आया होगा और अच्छे से सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। तो गाइज इस वीडियो को मैं यहीं समाप्त करता हूँ। Thank you दोस्तों मेरी वीडियो देखने के लिए।